क्या क्षेत्रीय दलों को समेटने में लग चुके हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी? क्या मध्य प्रदेश में मोहन यादव को मुख्यमंत्री बनाकर उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव और बिहार में लालू प्रसाद यादव को बड़ा संदेश दिया गया है? क्या राजस्थान में भी प्रधानमंत्री छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की तरह चौंकाने वाले हैं? क्या bjp ने मध्य प्रदेश में युवा चेहरा को लेकर युवाओं को आगे बढ़ने का संदेश दिया है? नमस्कार, आप देख रहे हैं The News15 और मैं हूं सुम्बिका गुप्ता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्षेत्रीय दलों को समेटने में लग गए हैं। उनके टारगेट पर विशेष रूप से उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और बिहार में राजद है। मध्य प्रदेश में जिस तरह से मोहन यादव को मुख्यमंत्री बनाया गया है, उससे उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव और बिहार में लालू प्रसाद यादव को बड़ा संदेश दिया गया है। भूपेंद्र यादव के बाद मोहन यादव को भारतीय जनता पार्टी ने विशेष सम्मान दिया। दरअसल जिस तरह से बिहार से जातीय जनगणना की बात उठी और उसके बाद अखिलेश यादव ने विशेष रूप से इस मुद्दे को उठाया। भले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गरीब को सबसे बड़ी जाति बताया हो, पर वह जाति जनगणना के बाद वह सचेत हो गए हैं। जिस तरह से उन्होंने yadav vote बैंक के लिए बड़ा संदेश दिया है, उसी तरह से वह पिछड़े वर्ग में आने वाली दूसरी जातियों के लिए भी संदेश दे सकते हैं। छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के बाद अब अगला नंबर राजस्थान का है। राजस्थान में वसुंधरा राजे लगातार शक्ति प्रदर्शन कर रही है। वसुंधरा राजे मतगणना से पहले ही राज्यपाल कलराज मिश्रा से मिली। चुनाव परिणाम आने के बाद पहले 25 विधायक तो बाद में 60 विधायकों के वसुंधरा राजे के संपर्क में रहने की बात कही गई। वसुंधरा राजे के कांग्रेस के भी संपर्क में आने की खबर मार्केट में आ रही है। वसुंधरा राजे को मनाने के लिए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह राजस्थान पहुंचे हैं। छत्तीसगढ़ में विष्णुदेव साय तो मध्य प्रदेश में मोहन यादव को मुख्यमंत्री बनाकर bjp ने 2024 का एजेंडा कर लिया है। मध्य प्रदेश में यादव को मुख्यमंत्री बनाने पर बिहार, यूपी के यादव नेताओं में खलबली मच चुकी है। मोहन यादव के नाम की घोषणा होते ही शिवराज सिंह चौहान ने गुलदस्ता देकर उन्हें शुभकामनाएं दी। दरअसल मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री पद को लेकर काफी सस्पेंस था, मगर अब एमपी के नए सीएम मोहन यादव होंगे। इससे पहले bjp का कोई भी मुख्यमंत्री यादव नहीं था। माना जा रहा है कि इसका बिहार, यूपी में इसका बड़ा इंपैक्ट होगा। लालू अखिलेश को बड़ा संदेश। pm modi ने मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव को बनाकर भोपाल से लालू यादव और अखिलेश यादव को बड़ा संदेश दिया है। जग जाहिर है कि बिहार और उत्तर प्रदेश में यादव वोटरों की सबसे बड़े दावेदार यही दो नेता है। बिहार यूपी में लोकसभा की 120 सीटें हैं। केंद्र की सरकार के लिहाज से मोहन यादव को मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाना काफी मायने रखता है। दरअसल उत्तर प्रदेश और बिहार में ज्यादातर yadav vote लालू और अखिलेश यादव की पार्टियों को मिलते हैं। यादव वोटरों पर इनके एक छात्र राज माना जाता है। इन्हीं यादव वोटरों की बदौलत दोनों ही राज्यों में दोनों नेताओं की सियासत चलती है। बिहार में एक हालिया का सर्वे में सबसे ज्यादा आबादी वाली जाति यादव ही है।
लिहाजा वोटों के लिहाज से इनके महत्व को बढ़ाया जाता है। नए लेवल सीएम mohan yadav ने अपनी राजनीति की शुरुआत कॉलेज से की थी। बताया जा रहा है कि mohan yadav संघ के बेहद करीबी है। उज्जैन के दक्षिण विधानसभा सीट से चुनाव लड़ते हैं, यादव जाति से आते हैं और इनका इम्पैक्ट बिहार यूपी में पड़ने की उम्मीद bjp को है। माना जा रहा है कि उनके नाम में यादव सरनेम होने का फायदा ज्यादा मिला है। सीएम पद के वो कहीं से दावेदार नहीं दिख रहे थे। mohan yadav के नाम की दूर दूर तक चर्चा नहीं थी। bjp ने उनके नाम की घोषणा कर सभी को चौंका दिया है। अब आज के हमारी इस वीडियो पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही देखते रहिए The News15. वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।